Hello students, मैं आपका अंचल सर आ गया हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे biology by Anchal sir. Please इसे सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें। इसके पहले हमने देखा था पार्ट नंबर वन, आज हम देखने जा रहे हैं transportation part two class tenth के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसके इससे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आते हैं एनटीएससी एग्जामिनेशन में, तो क्लास नाइन को भी पढ़ना बहुत जरूरी है अगर वो फोकस्ड हैं अपने एनटीएससी एग्जामिनेशन के लिए। आज हम देखने जा रहे हैं लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में। तो लिम्फेटिक सिस्टम स्टार्ट होता है लिम्फेटिक कैपिलरी से, लिम्फेटिक वेसल से। यहां दिखाई दे रहा है ये एक पूरा का पूरा टिश्यू दिखाई दिया आपको यहाँ पे। ये टिश्यू है, ये सराउंडिंग है किसके, आर्ट्रियोल्स इसके अंदर प्रेजेंट है यहाँ पे, इसके सराउंडिंग में प्रेजेंट यहाँ पे ये वेन्स हैं, और इन दोनों के बीच में दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे क्या, ये ग्रीन कलर की ये हैं, इसे कह रहे हैं क्या हम लोग लिम्फेटिक वेसल्स। तो ये क्या दिखाई दे रही है आपको, लिम्फेटिक वेसल्स दिखाई दे रही है यहाँ पे। क्लियर है? लिम्फेटिक वेसल्स क्या करती है, ड्रेन करती है, जितना भी टिश्यू फ्लूइड होता है वो अपने अंदर ड्रेन करती है। इसको हम ऐसे देखेंगे यहाँ पे, ये टिश्यू की सराउंडिंग सेल्स हैं, इन सेल्स से जो भी वेस्ट का फॉर्मेशन होता है वो वेस्ट सारा का सारा इस सेल्स के सराउंडिंग में प्रेजेंट टिश्यू फ्लूइड में चला जाता है, और ये वेस्ट ड्रेन होके ये इंटर कर रहा है इस ग्रीन कलर वाली लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर। ये दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये लिम्फेटिक वेसल्स हैं। स्टार्टिंग में कैपिलरी होती हैं, ये कैपिलरी एक साइड से ब्लाइंड होती है, ये बंद होती है। ये क्वेश्चन आता है कि कौन सी कैपिलरी एक साइड से बंद है, तो आंसर देंगे किसका आप यहाँ पे, ये कैपिलरी है क्या, लिम्फेटिक कैपिलरी है। ये सारा का सारा ड्रेन होके इसके अंदर चला जाएगा। आगे हम देखते हैं कहां जा रहा है ये, यहां देखिए, तो ये प्रॉपर जो ड्रेन होके पहुंच रहा है, ये ड्रेन होके जा रहा है, यहां देखते हैं, ये सारा का सारा ड्रेन होके इंटर कर गया कहां पे, ये इंटर कर गया इस लिम्फेटिक फ्लूइड के अंदर। अब हम स्टार्ट करते हैं इसको फिर से, कैसे ये फॉर्म हो रहा है, कैसे ये इसका TRANSPORTATION हो रहा है। ये है ब्लड कैपिलरी जो न्यूट्रिएंट्स लेके आती है, इसके अंदर O2 है, इसके अंदर हार्मोन्स हैं, इसके अंदर डाइजेस्टेड फूड है, अमाइनो एसिड्स हैं, इसके अंदर ग्लूकोज है, इसके अंदर फैटी एसिड हैं, तमाम यहाँ पे फूड प्रेजेंट है यहाँ पे। अब इस कैपिलरी के बाहर चीजें क्या हो रही है, डिफ्यूज होके पास हो रही हैं। ये आपको जो येलो कलर का फ्लूइड दिखाई दे रहा है, ये येलो कलर का फ्लूइड क्या है, ये टिश्यू फ्लूइड है। इस येलो कलर के सराउंडिंग में दोनों साइड से प्रेजेंट है यहाँ पे फ्लूइड, और यहाँ पे प्रेजेंट है हमारी क्या, टिश्यू की सेल्स। यहां से चीजें डिफ्यूज करती हैं सेल्स के अंदर, सेल्स से अंदर से डिफ्यूज करने के बाद कहां जाती हैं ये, ये मूव करती हैं कहां पे, टिश्यू फ्लूइड के अंदर। सेल्स जो भी चीज रिसीव करेगा वो वेस्ट जो बनाएगा वो डिफ्यूज कर देगा कहां पे, अपने सराउंडिंग टिश्यू फ्लूइड के अंदर क्या करेगा, इसको डिफ्यूज कर देगा। अब ये जो वेस्ट है, कुछ वेस्ट जो होते हैं वो रिटर्न कर जाते हैं वेन्स को, जो कैपिलरी होती है उनके पास चले आते हैं, और कुछ जो वेस्ट की टाइप हैं वो इंटर कर जाते हैं इनसाइड द लिम्फेटिक कैपिलरी के अंदर। ये इंटर कर गया थ्रू डिफ्यूजन के, तो डिफ्यूजन पावर इसका कैपिलरी से ज्यादा है। कैपिलरी के कंपैरिजन में अगर क्वेश्चन आता है कि किसका डिफ्यूजन पावर ज्यादा है, तो आप बोलेंगे कि डिफ्यूजन पावर जो है वो लिम्फेटिक कैपिलरी का क्या है, ज्यादा है। और लिम्फेटिक कैपिलरी दोनों साइड से क्या रहती हैं, ये क्लोज रहती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब ये सारा का सारा ड्रेन कर गया इसके अंदर, तो जो भी टिश्यू फ्लूइड ड्रेन किया है इसके अंदर, इसके अंदर एक्सेस अमाउंट में क्या है, CO2 है, वेस्ट प्रोडक्ट है, लेकिन इसके अंदर आरबीसी प्रेजेंट नहीं है, इसलिए इसका भी कलर क्या होगा, इसी का कलर का होगा, लाइट येलो कलर का होगा। आगे ये कहां मूव कर रहा है, अल्टीमेटली ये जो लिम्फेटिक कैपिलरी है ये बन जाती है, अटैच होती है किसके साथ, हम देखेंगे यहां पे। ये जो लिम्फेटिक कैपिलरी है आगे मूव कर रही है, यहां से ही सारा का सारा सेल से इन्होंने क्या किया था, ड्रेन आउट किया था अपने अंदर। ड्रेन आउट करने के बाद ये आगे बढ़ती जा रही है। इस लिम्फेटिक कैपिलरी के ऊपर सराउंडिंग में आपको यहां पे एक नोडल नोड दिखाई दे रहा है। इस नोड को हम बोलते हैं यहां पे, it's called the lymphatic node. क्या बोलते हैं इसे हम, लिम्फेटिक नोड कहते हैं, लिम्फेटिक नोड कह रहे हैं इसे। अब ये लिम्फेटिक नोड यहां पे ये एक क्या है, एक चेक पॉइंट है जिसके अंदर लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट होती हैं। लिम्फ की सेल्स क्या बोलेंगे, लिम्फोसाइट्स बोलेंगे हम। और ये एक इम्यून सेल्स हैं, यहां पे इस फ्लूइड के अंदर मूव करने वाले बैक्टीरिया को ये क्या करती हैं, किल करने का काम करती हैं। फैगोसाइटिक नेचर से ये क्या करती हैं, किल करने का काम करती हैं। अब देखते हैं ये आगे बढ़ता जा रहा है, ये सारे के सारे लिम्फेटिक नोड्स हैं जो एक इम्यून सेंटर्स हैं, इम्यून चेक पॉइंट हैं। अल्टीमेटली ये पूरा का पूरा जो सराउंडिंग ड्रेन था, जो सेल से वेस्ट लेके आ रहा था, अल्टीमेटली ये ब्लू कलर की वेन में आपको दिखाई दे रहा है, ये आके मिल जा रहा है। तो ये सारा का सारा लिम्फेटिक जो फ्लूइड होता है, लिम्फेटिक जो फ्लो होता है, लिम्फेटिक कैपिलरी अगर क्वेश्चन आता है किससे जुड़ती है, तो आप बोलेंगे क्या कि वेन से जाके जुड़ जाती है। अल्टीमेटली वेन जो कैपिलरी से चीजें निकल के आई थी, जो फ्लूइड निकल के आया था, जो प्लाज्मा निकल के आया था, अल्टीमेटली ड्रेन करके वो हार्ट के अंदर फिर से पहुंचा देती है राइट साइड में। इस तरह से आपने ये देखा कि ये जो सारी की सारी लिम्फेटिक वेसल्स प्रेजेंट हैं, ये वेन्स एंड आर्टरी के बीच में प्रेजेंट हैं, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं, मिडिल मैन बोलते हैं, क्योंकि एक्सेस जो फ्लूइड है वेस्ट के साथ ड्रेन करते हुए फिर से ये वेन में लाके ड्रेन कर देती है, इसलिए हम लिम्फेटिक सिस्टम को हम बोलते हैं middle man of the body बोलते हैं। क्लियर है? मूव करते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। इसके बाद सबसे पहले हम ये देखेंगे कि एक लीफ है, जो लीफ को अगर हम कट करें, जो आपका लीफ का पोर्शन होता है, ये लीफ हो गई आपकी यहाँ पे, इसको हम अगर ऐसे कट करें तो ऐसे कट करने पे हमें जो ऐसा वाला पोर्शन दिखाई देगा, इस पोर्शन से हम छोटा सा पोर्शन यहाँ पे ले रहे हैं और इसको हम क्या कर रहे हैं, जूम कर रहे हैं। तो जूम करने में आपको क्या दिखाई दे रहा है, हम प्रोसेस पढ़ने जा रहे हैं ट्रांसपायरेशन, उसमें क्या होगा, ये चीजें इंपॉर्टेंट होंगी यहाँ पे। तो जो डाइकॉट की जो लीफ है, you know what is dicot, जो डाइकॉट की लीफ है, डाइकॉट प्लांट की जो लीफ है, उसकी अगर बात करें हम यहाँ पे, तो सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रही है एक layer that is called the cuticle. Cuticle जो लेयर है बनी हुई है क्यूटिन से, और क्यूटिन क्या है, एक वैक्सी केमिकल होता है। और ये पूरे का पूरा क्यूटिन कौन फॉर्म किया है, तो ये एपिडर्मिस ने फॉर्म किया है और अपने ऊपर यहाँ पे लेयर के फॉर्म में लगा दिया। क्यूटिकल से क्या होता है, यहाँ पे जो एक्सेस सनलाइट आती है वो रिफ्लेक्ट हो सकती है, जो पैथोजेंस होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, वो इन्वेड नहीं कर पाते इनसाइड, जो एपिडर्मिस की सेल्स होती है वहाँ पे। तो ये एक प्रोटेक्शन का काम कर रही है। और ये क्यूटिकल क्या करती है, यहाँ से एक्सेस वाटर को एवोपरेट होने से रोकने का काम करती है। तो क्यूटिकल एक आपकी यहाँ पे प्लांट के लिए एक प्रोटेक्टिव लेयर दिखाई दे रही है, इसका फॉर्मेशन कौन हुआ है, कौन किया है, तो एपिडर्मिस ने किया है। इसके नीचे देखा जाए तो ये सेल्स क्या है, काफी लंबी लंबी सेल्स दिखाई दे रही है यहाँ पे, और इन सेल्स को हम बोलते हैं क्या, palisade mesophyll layer. Palisade mesophyll layer, mesophyll बोल रहे हैं क्योंकि ये बीच में दिखाई दे रही है, लीफ के बीच में प्रेजेंट है, ये आउटर साइड में नहीं है, सेंटर में प्रेजेंट है, बीच में प्रेजेंट है यहाँ पे। अब इन सेल्स के बीच में आपको गैप नहीं दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन आ चुका है यहाँ पे कि किन सेल्स में, किस मेसोफिल के सेल्स में गैप नहीं होता है। यहाँ पे मेसोफिल की दो लेयर दिखाई दे रही हैं, एक पैलिसेड मेसोफिल लेयर और एक स्पॉन्जी मेसोफिल लेयर। स्पॉन्जी वाले के बीच में अगर ध्यान देंगे तो आपको यहाँ पे गैप्स दिखाई देंगे, यहाँ पे यहाँ गैप क्या प्रेजेंट है, यहाँ पे ब्लैक ब्लैक कलर के गैप्स यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको, यहाँ गैप सारे प्रेजेंट है, इसलिए इसका नाम रखा गया स्पॉन्जी मेसोफिल। और यहाँ गैप प्रेजेंट नहीं है, काफी पिलर की तरह दिखाई दे रही है, तो क्या बोले इसको हम लोग, पैलिसेड लेयर बोले। इन सारे सेल्स के अंदर बहुत माइन्यूट अगर फोकस करेंगे तो ये व्हाइट कलर के जो डॉट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, डॉट दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे क्या हैं, ये क्लोरोप्लास्ट है। तो क्लोरोप्लास्ट दोनों जगह प्रेजेंट है, पैलिसेड में भी प्रेजेंट है और स्पॉन्जी मेसोफिल में प्रेजेंट है। ये दिखाई दिया इसका वैस्कुलर टिश्यू, इसमें वैस्कुलर बंडल है, बंडल का मतलब इसके अंदर जाइलम है प्लस क्या है, फ्लोएम है। जाइलम क्या करता है, वाटर लेके आता है रूट से। अब जाइलम जब वाटर लेके आता है तो ये वाटर क्या करता है, डिफ्यूज कर जाता है इन सारी की सारी सेल्स के अंदर, जिनको क्या बोल रहे हैं हम, स्पॉन्जी मेसोफिल बोल रहे हैं। स्पॉन्जो मेसोफिल से यहाँ से वाटर डिफ्यूज होता है यहाँ पे, और यहाँ से इस एयर स्पेस में एवोपरेट होके आ जाता है, और थ्रू एयर स्पेस ये स्टोमेटा के थ्रू निकल के एटमॉस्फेयर में चला जाता है। इस प्रोसेस को बोलते हैं हम क्या, ट्रांसपायरेशन बोलते हैं।
नाउ अगर देखा जाए तो ये गार्ड सेल एक ऐसी सेल है, बस लोअर एपिडर्मिस के अंदर, इसी के अंदर सिर्फ और सिर्फ क्लोरोप्लास्ट मिलते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोअर एपिडर्मिस पे सिर्फ गार्ड सेल ऐसी हैं जिनके अंदर क्या मिल रहा है, क्लोरोप्लास्ट मिल रहा है। इस प्रोसेस को हम और एक्सप्लेन करते हैं नेक्स्ट स्लाइड के थ्रू। अब वाटर का एब्जॉर्प्शन कैसे हो रहा है और वाटर कैसे क्या हो रहा है, लीफ तक पहुंच रहा है। तो ये है लीफ की सेल्स, ये, ये पूरा का पूरा ये रूट है। रूट के अपर पार्ट को बोलते हैं क्या, रूट टिप। और रूट टिप जो होता है वो कवर्ड होता है रूट कैप से। कैप का मतलब क्या कि प्रोटेक्शन करने वाली लेयर। रूट सॉइल के अंदर जा रही है तो हो सकता है नीचे यहां पे कुछ छोटे स्टोन्स के पार्टिकल हों, उनसे इसका ये अपर पार्ट डैमेज ना हो जाए। अगर अपर पार्ट डैमेज होगा तो उसके पीछे दिखाई दे रही है यहां पे मेरिस्मेटिक लेयर, ये भी डैमेज हो सकती है। तो रूट की ग्रोथ क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। हर एक रूट के मैचुरेशन जोन पे आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ छोटे छोटे हेयर्स दिखाई दे रहे हैं। इन छोटे छोटे हेयर्स को अगर हम इंसेट में देखें तो ये सारे के सारे हेयर्स इस एपिडर्मिस से फॉर्म हुए हैं, रूट की एपिडर्मिस से फॉर्म हुए। रूट की एपिडर्मिस को हम एपिब्लेमा बोलते हैं, एपिब्लेमा। और ये सारे के सारे हेयर्स इसी एपिब्लेमा से निकले हुए हैं और ये सारे के सारे जो हेयर्स हैं ये यूनिसेलुलर हैं। ये क्या है, यूनिसेलुलर है। ये इंपॉर्टेंट है, रूट हेयर्स क्या होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। ये रूट हेयर्स इंक्रीज करते हैं सरफेस एरिया को, जिससे वाटर एब्जॉर्ब होता है और साथ साथ वाटर के साथ क्या होता है, साथ में मिनरल भी क्या होता है, एब्जॉर्ब हो सकता है। वाटर एब्जॉर्ब होने के बाद कैसे पहुंच रहा है लीफ के अंदर, हम देखते हैं यहां से। अब यहां देखते हैं हम यहां पे कि ये रूट हेयर ने क्या किया, इसको एब्जॉर्ब किया वाटर। ये वाटर कहां प्रेजेंट है, इन सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में प्रेजेंट है यहां पे। तो यहां से ये वाटर एक्स्ट्रा प्रेजेंट है आउटर साइड, अंदर कम प्रेजेंट है सेल के अंदर, तो डिफ्यूज होके चला गया अंदर। वाटर क्या हो गया, इसके एपिडर्मिस जिसे हम एपिब्लेमा बोलते हैं, क्रॉस करता हुआ कॉर्टेक्स को ये इंटर कर गया कहां पे, जाइलम के अंदर, जो वाटर के TRANSPORTATION चैनल है, एक कॉम्प्लेक्स टिश्यू है प्लांट का। अब वाटर क्या है, अप साइड मूव कर रहा है। वाटर अप साइड कैसे मूव कर रहा है, ये क्वेश्चन है। अब हम पहुंचते हैं डायरेक्ट यहां पे लीफ में कि कैसे वाटर क्या हो रहा है, अप साइड मूव कर रहा है। ये लीफ का वही पोर्शन, एपिडर्मिस, ये लोअर एपिडर्मिस, ये अपर एपिडर्मिस थी, ये लोअर एपिडर्मिस है। और ये क्या हो गया, इसका ग्राउंड टिश्यू। इस ग्राउंड टिश्यू में मैंने बताया था अभी आपको, ये है पैलिसेड मेसोफिल और ये है स्पॉन्जी मेसोफिल। अब यहां से जो स्टोमेटा से जो वाटर एवोपरेट हो रहा है, वाटर एवोपरेट हो रहा है तो इसके पीछे वाला जो एरिया है यहां पे वाटर वैकेंट हो जा रहा है। फिर इस वाटर यहां पे एक फ्रेश वाटर फिर से आ रहा है एवोपरेट होके इस, इस एयर कैविटी के अंदर। फिर ये वाटर एवोपरेट होके बाहर चला जा रहा है एटमॉस्फेयर के अंदर। इस लगातार वाटर के एवोपरेट होके बाहर निकलने से एक सक्शन प्रेशर बन जाता है। क्या बन जाता है, सक्शन प्रेशर क्या होता है, डेवलप करता है। और इससे क्या होता है, इस जाइलम के अंदर एसेंट ऑफ सैप, क्रिएट होता है। एसेंट का मतलब अगर ये वाटर का प्लेस यहाँ पे वाटर खाली होगा तो एक फ्रेश वाटर यहाँ पे आ जाएगा, अगर यहाँ वाटर खाली होगा तो फ्रेश वाटर यहाँ पे आ जाएगा, अगर यहाँ वाटर खाली होगा तो नीचे से वाटर आ जाएगा। तो जैसे ये वाटर यहाँ पे पहुँचा और एवोपरेट होकर बाहर निकला, इसके प्लेस पे नया वाटर क्या होगा, नए वाटर के मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, यहाँ पे पहुँच जाएँगे, जिससे लगातार वाटर क्या होगा, आगे की तरफ खिंचता रहेगा। और यहाँ से ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस क्या होगा, गार्ड सेल से जो ओपनिंग है यहाँ से स्टोमेटा से क्या होगा, यहाँ से निकलता रहेगा दिन के टाइम में। इससे क्या होता है, सक्शन प्रेशर डेवलप होता है और कॉन्टिन्यूअस एक वाटर के थ्रू क्या होता है, सारा का सारा पानी ऊपर की तरफ चढ़ता रहता है जाइलम के थ्रू और यहाँ से एटमॉस्फेयर में निकलता रहता है। अगर ये स्टोमेटा क्लोज हो गया, जैसा कि रात में क्लोज हो जाता है, तो फिर वाटर कैसे ऊपर रीच करता है, कैसे राइज करता है? तो उस समय जो रूट है वो एक प्रेशर क्रिएट करती है, हम इसे बोलते हैं क्या, रूट प्रेशर। और रूट प्रेशर नाइट के टाइम में ज्यादा होता है। रूट प्रेशर है क्या? रूट प्रेशर एक टाइप का हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है, प्रेशर है। तो इस तरीके से रात में रूट में पानी आगे चलता है by the process of root pressure. अगर क्वेश्चन आता है कि रूट प्रेशर कब ज्यादा है, तो आंसर क्या होगा इसका, रूट प्रेशर ज्यादा है कब, नाइट के टाइम में। नाइट के टाइम में क्या है, रूट प्रेशर क्या है, काफी ज्यादा होता है। यही इस प्रोसेस के फॉर्म में यहां दिखाया गया कि वाटर कैसे राइज किया, कैसे जाइलम के थ्रू अब, अब मूव किया, और यहां पे जो टीनी टीनी पोर्स प्रेजेंट है, जिन्हें क्या कह रहे हैं, स्टोमेटा कह रहे हैं, सिंगल को हम स्टोमा कहते हैं, ये यहां से ऑपरेट हो रहा है यहां पे। तो इस तरीके से ट्रांसपोर्ट होता है वाटर का। ये बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एनटीएससी के प्रोसेस के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे इस पूरे के पूरे सक्शन प्रेशर में एटीपी का कहीं भी कंजप्शन नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि सक्शन प्रेशर के थ्रू क्या हो रहा है, सारा का सारा ये मूव कर रहा है यहाँ पे। तो ये पैसिव प्रोसेस फॉर्म में हो गया और सक्शन प्रेशर के थ्रू क्या हो रहा है, ये ऑपरेट हो गया। ट्रांसपायरेशन के ऑपरेशन का फायदा एक और है, जब यहाँ से वाटर एवोपरेट करता है तो ये पूरी की पूरी सरफेस क्या होती है, कूल हो जाती है। लीफ की सरफेस क्या हो जाएगी, कूल हो जाएगी। समर के टाइम में जहाँ प्लांट प्रेजेंट है वहाँ पे बहुत गर्मी है, बहुत हीट है। इस प्रोसेस से, वाटर के एवोपरेशन प्रोसेस से क्या होता है, ये प्लांट अपने आप को कूल रखते हैं। साथ में इसी वाटर के थ्रू मिनरल भी क्या करता है, राइज करता है। साथ में प्लांट अपने आप को क्या कर रहा है, फ्लरिश कर रहा है। प्लांट लंबे हो सके किसके वजह से, तो इसी जाइलम की वजह से। जैसे जाइलम डेवलप किया, प्लांटों की हाइट क्या होगी, बढ़ने लगी। जिन प्लांट्स में जाइलम और फ्लोएम एब्सेंट रहते हैं उनमें प्लांट की हाइट क्या होती है, कम रहती है, क्योंकि वाटर TRANSPORTATION अप पार्ट तक नहीं हो सकता वहाँ पे। तो ये था ट्रांसपायरेशन। ट्रांसपायरेशन का इंपॉर्टेंस अगर देखा जाए तो क्लाइमेट चेंज में भी होता है, बारिश कराने में हेल्प करता है, रेनी सीजन लाने में हेल्प करता है। तो ये था ट्रांसपायरेशन। अगले हम वीडियो में देखेंगे फ्लोएम का TRANSPORTATION। तो प्लीज आप इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर जरूर करें। Thank you.